मक्की की रोटी। सर्दी का मौसम है। शाम के खाने में यदि मक्के की रोटी, मक्के की रोटी और सरसों का साग हो तो खाने की बात ही कुछ और है। मक्की की रोटी बहुत ही स्वादिष्ट होती है। तो आइए आज हम मक्की की रोटी बनाते हैं। आवश्यक सामग्री। इंग्रेडिएंट्स फॉर मक्की की रोटी रेसिपी मक्की का आटा। 400 ग्राम नमक। स्वादानुसार यदि आप चाहें गर्म पानी मक्खन विधि। How to make Makki ki roti recipe मक्की का आटा एक बर्तन में निकाल लें। बिल्कुल रोटी बनाने से पहले आटे में नमक डालें और गर्म पानी की सहायता से आटे को गूंथ लें। आटे को पंद्रह ऋण बीस मिनट के लिए रख दीजिए ताकि आटा फूल कर सेट हो जाए। गैस पर तवा रखकर गर्म कीजिए। आटे से थोड़ा सा आटा लेकर हथेली की सहायता से अच्छी तरह मसल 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 कर मुलायम कीजिए। जब आटा मुलायम हो जाए तब उसमें से थोड़ा सा आटा उठाकर लोई बनाइए। लोई को हथेली से दबाकर बड़ा कर लीजिए। अब हथेलियों पर थोड़ा सा पानी लगाकर लोई को दोनों हाथों की उंगलियों की सहायता से चकलोई बना लीजिए। अब इस चकलोई को दोनों हाथों की हथेलियों से दबा दबा कर पाँच ऋण छह इंच के व्यास में रोटी बढ़ा लीजिए। इस रोटी को गरम तवे पर डालिए और निचली तरफ़ से सिकने पर पलटे की सहायता से पलट दीजिए। जब रोटी दूसरी ओर अच्छी तरह सिक जाए, तब पलटे की सहायता से उठाकर गैस पर धीमी आग पर घुमा घुमा कर दोनों ओर ब्राउन चित्ती होने तक सेकिए। गर्मा गर्म रोटी पर मक्खन या घी लगाएँ। मक्की की रोटी के साथ सरसों का साग का अलग ही स्वाद है। मक्की की रोटी को आप सरसों का साग या अपनी किसी भी मनपसंद सब्ज़ी से भी खा सकते हैं। मक्की की रोटी का स्वाद और अधिक बढ़ाने के लिए गुड़ और मक्खन भी रोटी के साथ खाएँ।
हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें। आपका हमारी ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।